नमस्कार दोस्तों, Education Classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है, ये आपको पता चल गया होगा। अब क्या जब ये सुप्रीम कोर्ट गया तो कोर्ट में के मैटर में जब कोई भी मामला जाता है तो उस पर तारीख पर तारीख ऐसे चलती रहती है कई सालों तक। तो क्या आने वाले समय में अब देखने को शिक्षक भर्ती uttar pradesh में मिलेगी या नहीं, इस पर भी चर्चा आज के वीडियो में करेंगे। उसके बाद जो उन्नीस हजार शिक्षकों पर संकट बना हुआ है नौकरी जाने का, उस पर भी चर्चा आज के वीडियो में हम करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ शिक्षक भर्ती से रिलेटेड फ्री में नोट्स पीडीएफ चाहिए तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का है, वहां जुड़ना मत भूलिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के मामले की अगर हम बात करें तो ये काफी सालों से विवाद चल रहा है, जब से भर्ती का रिजल्ट आया तब से। अब ये भर्ती की अगर हम बात करें तो इसमें इस समय जो सुप्रीम कोर्ट में ले जाने व्यक्ति हैं वो रवीश कुमार सक्सेना, पचास अन्य लोग हैं और Ravish Kumar Saxena VS state of UP यानी uttar pradesh सरकार। इसकी अगली सुनवाई तेईस सितंबर 2024 को दिया गया है डी वाई चंद्रचूड़ की सदस्य त्रिसदस्य वाली टीम ने। अब इसमें इन्होंने एक काफी पेचीदा मामला कहते हुए इसको जांच परख कर अब सभी संबंधित पक्षों का जो जवाब है वो लेने के बाद ही तभी ये निर्णय ले सकते हैं, इन्होंने ये बात कही थी, इसीलिए अगली डेट टाल दी गई है तेईस सितंबर को। ध्यान रखिएगा, तेईस सितंबर को इसकी अगली सुनवाई होगी इसी। अब आगे चलते हैं, आगे हमको, हम आपको इसमें कुछ मुद्दे आपको समझाने की कोशिश करूंगा उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का, ताकि आपको ये भर्ती की प्रक्रिया जो है आपको थोड़ा समझ में आ जाए। जैसे देखिएगा, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती दिसंबर 2018 में आती है, उन्नीस में पेपर होता है, ये चार लाख दस हजार के आसपास स्टूडेंट इसमें भाग लेते हैं, एक लाख चालीस हजार स्टूडेंट पास होते हैं और उसी के आधार पर मेरिट बनती है। मेरिट कैसे बनती है तो साठ और चालीस का रेशियो फॉलो किया जाता है। साठ प्रतिशत रिटन एग्जाम, चालीस प्रतिशत जो है एकेडमिक मेरिट जोड़ी जाती है, इसी के आधार पर मेरिट बनाई जाती है। अब ये मामला कैसे इतना पेचीदा बना, जब इसका रिजल्ट आता है तब इसमें होता क्या है कि जो जनरल कैटेगरी की जितनी सीट थी उससे ज़्यादा स्टूडेंट उसमें जो है, अ, सूची आ जाती है, उनकी ज़्यादा जो है रिजल्ट आ जाता है। तो ऐसे में इसको आरक्षण घोटाला का मामला दे दिया जाता है। तब से ये मामला कोर्ट में ही चल रहा था। अब तब से यह मामला कोर्ट में चल रहा था, जिसमें जून 2020 में एक चयन सूची आती है और जब ये चयन सूची आती है तो इसमें विवाद उत्पन्न होता है घोटाले का, आरक्षण घोटाले का। उसके बाद अलग से सरकार इस चीज को छुपाने के लिए ओबीसी के लिए अलग से अड़सठ सौ की सीट जो है ला देती है। तो ये एक और ही विवाद हो गया, क्योंकि उनहत्तर हजार सीट जो पहले से आपकी फिक्स है उसमें अलग से सीट तो जोड़ी नहीं जा सकती, इसके लिए तो कोई नियम ही नहीं है, जिसकी वजह से वो एक और विवाद का कारण बन जाता है।
हालांकि जो आरक्षण घोटाला उन्नीस हजार के आसपास हुआ था उसमें अड़सठ सौ सीट लाकर इन लोगों का मुंह बंदी करने की कोशिश कर रही थी सरकार, जिसकी वजह से इसमें दो मुद्दे आपको समझना होगा। जैसे कि आरक्षित वर्ग के सामान्य श्रेणी में डालने से किया था मना। यहाँ पर देखिएगा तेरह मार्च 2023 को हाई कोर्ट की एकल जजपीठ ने अड़सठ सौ की ओबीसी जो अभ्यर्थियों के लिए चयन को यह कहते हुए खारिज कर दिया, यानी कि अलग से सीट आप तो ना ला सकते अड़सठ सौ ओबीसी के लिए, तो जिसकी वजह से एकल जजपीठ ने हाई कोर्ट की इसको खारिज कर दिया, रद्द कर दिया। दूसरी बात कर दिया कि यह आरक्षण सही नहीं है। हाई कोर्ट की दो जजों की पीठ ने इसमें सहमति जताई पर यह फैसला को पलट दिया। इसमें एकल जज ने कहा था कि आरक्षण का लाभ लेने वाले अभ्यर्थियों को अनारक्षित श्रेणी में नहीं शामिल किया जा सकता। ये भी एक बहुत मामला था। जैसे एक होता है अनारक्षित और एक होता है आरक्षित, यानी एक आरक्षण दिया जाता है, एक आरक्षण नहीं दिया जाता है। तो जिसमें आरक्षण नहीं दिया जाता है उसमें सभी अभ्यर्थी जा सकते हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट होंगे वही सिर्फ उसमें भाग लेंगे, उसमें सभी अभ्यर्थी जाकर फाइट कर सकते हैं। बस बशर्ते एक नियम है कि आपको जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ बनेगा उसमें आपको आना होगा। यही बात जो है एकल पीठ नहीं की, जिसको डबल पीठ ने दोहरा दिया। अब ये मामला और गंभीर हो गया, जिसकी वजह से हाई कोर्ट की डबल बेंच ने इस भर्ती को, सूची को ही गलत बताते हुए रद्द कर दिया और सरकार से तीन महीने के अंदर नए नया चयन सूची जारी करने को कह दिया। अब जिसकी वजह से जो चयनित अभ्यर्थी थे वो काफी नाखुश हुए। अब उनको अपनी नौकरी जाने से संकट होने लगा, क्योंकि जो बॉर्डर लाइन पर होंगे, कटअप के जो बॉर्डर लाइन पर होंगे, उनको टेंशन बना होगा कि हमारी नौकरी जा सकती है। ऐसे में उन लोगों ने क्या किया कि इसको सुप्रीम कोर्ट में लेकर चले गए और जिसकी सुनवाई जो है चल रही है। अब अगली तेईस सितंबर को इसकी सुनवाई होने वाली है। यही मेन यही मेन इस भर्ती का कारण है। अब यहाँ से जो उन्नीस हजार जो चार साल अभ्यर्थी जो चालीस और चार साल से नौकरी कर रहे हैं, उनकी जो है नौकरी संकट में बनी हुई। तो सरकार भी कह रही थी कि इनको जो है नौकरी से बाहर नहीं किया जाएगा, उसी में कोई समायोजन कर लिया जाएगा, लेकिन इनको टेंशन थी, इसी वजह से इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में लेकर चले गए इस भर्ती को। हालांकि सरकार हाई कोर्ट की जजमेंट को माना और नई चयन सूची लाने की तैयारी कर रही थी, लेकिन जब इस प्रक्रिया को, पूरी प्रक्रिया को ही जब सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया तो ऐसे में इस प्रक्रिया पर पूरी अभी तक रोक लगा दी गई है और यथास्थिति बनाए रखने की बात कही गई है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जब तक निर्णय नहीं आ जाता है। बाकी आपको इस वीडियो से कैसा लगा जरूर बताइएगा। एक और एक विवाद है इसमें कि जो ग्यारह अगस्त 2023 को सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया कि बीएड से प्राथमिक बाहर हो जाएगा, ये भी एक बहुत मुद्दा गंभीर बना हुआ है। ऐसे में जब नई चयन सूची आएगी तो नए शिक्षकों में जो शामिल होंगे सिर्फ डीएलएड ही कोर्स वाले शामिल हो सकते हैं, मतलब जो एक से पाँच के वाले कोर्स किए होंगे वही शामिल हो सकते हैं। ऐसे में बीएड वाले इसमें भी बाहर हो सकते हैं। तो ये एक बहुत पेचीदा मामला है, बीएड वाले भी बाहर हो सकते हैं जो उसमें लिस्ट में होंगे।
जो उस लिस्ट में होंगे ज़्यादा नंबर लाए होंगे जो कट ऑफ के आसपास या उससे ज़्यादा। तो ऐसे में बीएड वालों को संकट बना हुआ है, लेकिन आने वाला समय तेईस सितंबर ही बताएगा कि क्या हो सकता है इस भर्ती में। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट में बताइएगा, कोई डाउट हो तो कमेंट करिएगा, जवाब देने का प्रयास करूंगा। Thank you.